So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं ZEE ENTERTAINMENT के बारे में। और जैसे कि हमें पता है कि राकेश झुनझुनवाला ने जब इसमें इन्वेस्टमेंट किया था और काफ़ी सारे शेयर्स उन्होंने इसमें बाय किए थे और उन्हें आज लगभग 50% के समथिंग का प्रॉफिट हुआ, 50% के समथिंग का प्रॉफिट हुआ है गाइस, जो बहुत बड़ा है। बहुत बड़ा प्रॉफिट आज हमें देखने को मिला है उनको, उनके पोर्टफोलियो में। और वही अगर बात करें ZEE ENTERTAINMENT में तो काफ़ी कुछ इसमें काफ़ी हद तक बाइंग कर दी गई है, काफ़ी हद तक बाइंग हुई है और सारे रिकॉर्ड्स इसमें तोड़ दिए गए हैं। और इसमें जो बढ़त हमें देखने को मिल रही है, आज अगर टॉप गेनर्स की बात की जाए तो ZEE ENTERTAINMENT एंटरप्राइज टॉप पर आज हमें दिखाई दे रहा है और टॉप पर है और काफ़ी हद तक ये ऊपर की ओर बढ़ सकता है। सो गाइस, अगर देखा जाए तो काफ़ी इसमें बड़ी न्यूज़ आई है। आ, क्यों मैं ये स्टॉक बढ़ा है उसके बारे में मैं बताने वाला हूँ। काफ़ी बड़ी इसमें न्यूज़ हमें देखने को मिली है और उस न्यूज़ के बारे, बारे में आज हम डिस्कशन करने वाले हैं। सो गाइस, वीडियो को एंड तक देखना बिना स्किप किए, काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। और क्या हम बाय कर सकते हैं या नहीं वो भी हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। सो गाइस, और वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फोर्थ शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के LATEST NEWS के लिए। तो गाइस, वीडियो को शुरू करते हैं। तो अगर देखा जाए इनके प्राइस में, प्राइस की अगर बात करूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हो लगभग तीन सौ तैंतीस रुपये सत्तर पैसे तक स्टॉक में हमें ऊपर की ओर इम्प्रूवमेंट देखने को मिल रहा है। अच्छा खासा ऊपर की ओर देख सकते हो। आज ओपन हुआ था दो सौ इक्यासी रुपये पे, दो सौ इक्यासी के प्राइस पे ओपन हुआ था गाइस। और वही हाई की बात करें तो 355 का इसने हाई भी लगाया और क्लोजिंग तो देख ही सकते हो, क्लोजिंग इसने दे दी तीन सौ तैंतीस रुपये के प्राइस पर। अगर उसके बाद की अगर मैं बात करूं, उसके बाद की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हो यहाँ पर लगभग अठहत्तर रुपये तक स्टॉक बढ़ा है गाइस, अठहत्तर रुपये तक स्टॉक बढ़ा है और काफ़ी ऊपर तक ये जाने की कोशिश कर रहा है, कोशिश कर रहा है। और आप यही देखा जाए तो थर्टी परसेंट तक की तेज़ी हमें स्टॉक में देखने को मिल रही है। थर्टी पॉइंट फिफ्टी परसेंट तक स्टॉक हमें बढ़ता हुआ यहाँ पर नज़र आ रहा है। वही अगर बात करें न्यूज़ की, तो न्यूज़ की बात करूँ उससे पहले हम देख लेंगे इसके मार्केट कैप के बारे में। तो मार्केट कैप अगर देखें तो बत्तीस पॉइंट चालीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है। पी रेशियो की बात करें तो बत्तीस पॉइंट उनसाठ का पी रेशियो है। डिविडेंड की बात करें तो जीरो पॉइंट पिचहत्तर का डिविडेंड भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। गाइस, अब हम बात करते हैं न्यूज़ की, तो क्या कुछ इसमें न्यूज़ आई है। न्यूज़ के हिसाब से अगर देखें तो न्यूज़ को हम देख ले तो, तो यहाँ पर आप देख सकते हो Sony deals lifts Zee Entertainment 31% up.
तो जो सोनी की डील्स है, सोनी का जो इनके पर डील्स हुआ है जी और सोनी एंटरटेनमेंट और ZEE ENTERTAINMENT के बीच, जिनकी वजह से स्टॉक में काफ़ी ऊपर की ओर मोमेंटम दिखा है। और the shares of Zee Entertainment Enterprises Ltd realise thirty one percent up on Wednesday after announcement of a merger with Sony Pictures. तो इनके पास इन्होंने कॉलेब कर लिया है, अलायंस है इन दोनों के बीच, तो जिसके कारण इसमें अप देखने को हमें मिला है। Zee Entertainment Enterprises L T D closed at three thirty seven point ten पर ten on the B S E up. तो काफ़ी ऊपर तक स्टॉक बढ़ा है गाइस, काफ़ी हद तक रिटर्न्स हमें देखने को मिल रहे हैं और कैपिटल में भी हमें ऊपर की ओर जाता हुआ दिख रहा है। कंपनी के कैपिटल में भी काफ़ी इंक्रीज़ यहाँ पर हमें होता हुआ दिख रहा है। लगभग बत्तीस हज़ार तीन सौ अठहत्तर पॉइंट अंठानवे करोड़ के आसपास का मार्केट कैप बढ़ता हुआ यहाँ पर नजर आ रहा है। वही अगर बात करें यहाँ पर परफॉर्मेंस की, तो प्राइस परफॉर्मेंस आप देख सकते हो क्या हाई है। लगभग वन वीक के हिसाब से देखा जाए तो thirty one point sixty one percent तक बढ़ा है। वन मंथ के हिसाब से देखें तो ninety seven point fifty nine percent बढ़ा है। वही बात करें थ्री मंथ्स का तो fifty four point thirty nine percent है। वही बात करें वन ईयर की तो seventeen point eighty eight percent है। तो ईयर ऑन ईयर अगर देखा जाए तो काफ़ी इंक्रीज़ यहाँ पर होता हुआ हमें दिख रहा है। वही अगर बात करें आज के यहाँ पर तो 20 करोड़ के समथिंग का यहाँ पर ट्रेड वैल्यू है। 20 करोड़ के समथिंग का ट्रेड वैल्यू है गाइस, काफ़ी तगड़ा ट्रेड वैल्यू हमें यहाँ पर नज़र आ रहा है। वही यस्टरडे की अगर बात की जाए, यस्टरडे में आप देख सकते हो टू करोड़ के समथिंग है। यस्टरडे में अगर देखा जाए तो टू करोड़ है। वही अगर बात करें वन वीक का एवरेज तो एट करोड़ के समथिंग है। वही वन मंथ का एवरेज देखा जाए तो फोर करोड़ है। तो काफ़ी तगड़ा यहाँ पर वॉल्यूम यहाँ पर देखने को हमें मिल रहा है और काफ़ी तगड़ी तरीके से ऊपर की ओर बढ़ता हुआ दिख रहा है। वही अगर बात करें गाइस कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के हिसाब से, तो कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के हिसाब से देखा जाए तो 71% तक की आज आप बाइंग की गई है। 71% तक की बाइंग की गई है स्टॉक में, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। वही अगर बात करें 25% तक की सेलिंग है, 25 परसेंट तक की यहाँ पर आपको सेलिंग देखने को मिल सकती है। वही बात करें अगर 4% तक यहाँ पर होल्ड रखा गया है स्टॉक को, लगभग 4% तक की होल्डिंग यहाँ पर आपको देखने को मिल सकती है। 4% तक की होल्डिंग काफ़ी बड़ी होती है गाइस जो रखी गई है। और वही अगर बात करें बायर सभी भी इसमें हावी है। अब बात करते हैं गाइस रेवेन्यूज़ की, तो रेवेन्यूज़ के बारे में अगर देखें तो 2017 में बात की जाए तो छः हज़ार चार सौ।
करोड़ के आसपास का रेवेन्यू जनरेट हुआ है। वही बात करें 2018 की तो छः हज़ार छः सौ पिचासी करोड़ के आसपास का रेवेन्यू जनरेट हुआ है। 2019 की अगर बात करूँ तो सात हज़ार नौ सौ तैंतीस करोड़ के आसपास का रेवेन्यू जनरेट हुआ है। वही बात करें 2020 की तो आठ हज़ार एक सौ उनतीस करोड़ के आसपास का रेवेन्यू है। ईयर ऑन ईयर रेवेन्यू काफ़ी इंक्रीज़ होता जा रहा है। वही अगर 2021 की बात कर लें तो 2021 में भी ये ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। अभी लगभग सात हज़ार उनतीस है, जो काफ़ी ये डम्बल ट्रिपल डिजिट में, ट्रिपल नहीं, अभी तो फोर डिजिट में, फाइव डिजिट में भी जा सकता है और काफ़ी ऊँचे लेवल्स पे जा सकता है। अब बात करते हैं नेट प्रॉफिट की, तो नेट प्रॉफिट भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। नेट प्रॉफिट भले ही ईयर ऑन ईयर अगर देखा जाए तो नीचे की ओर हमें आता हुआ दिख रहा है, बट कभी भी ये ऊपर की ओर बढ़ सकता है। अभी तो बिल्कुल ऊपर की ओर ही बढ़ने वाला है, क्योंकि काफ़ी तगड़े इसमें हमें न्यूज़ आ रही है, काफ़ी तगड़ा स्टॉक ऊपर जाता हुआ दिख रहा है, रिटर्न्स भी मिल रहा है। तो 2017 में देखें तो 2220 करोड़ के आसपास का रेवेन्यू यहाँ पर जनरेट होता हुआ दिख रहा है हमें। 2017 की मैं बात कर रहा हूँ। वही अगर बात करें 2018 की तो एक हज़ार चार सौ छिहत्तर करोड़ का रेवेन्यू जनरेट हो रहा है। और वही अगर बात करें 2019 में तो एक हज़ार पाँच सौ चौंसठ करोड़ के आसपास का रेवेन्यू जनरेट हुआ है। 2020 में भी अगर देखें तो 527 करोड़ है। वही 2021 में देखें तो सात सौ तिरानवे करोड़ के आसपास रेवेन्यू जनरेट होता हुआ दिख रहा है। वही अगर बात करें प्रमोटर्स की होल्डिंग की तो 57.46 परसेंट की होल्डिंग है प्रमोटर्स की और 3.99 percent holding, sorry three point ninety nine percent holding है प्रमोटर्स की। और बात करें एफआईआई की होल्डिंग की तो एफआईआई की होल्डिंग 57.46 परसेंट है। और वही डीआईआई की होल्डिंग देखी जाए तो अठारह पॉइंट बासठ परसेंट की होल्डिंग है डीआईआई की। वही पब्लिक होल्डिंग में भी देखा जाए तो 19.93 परसेंट की होल्डिंग है यहाँ पर पब्लिक की। तो होल्डिंग के बारे में अगर देखा जाए तो एफआईआई की होल्डिंग काफ़ी इसमें ज़्यादा है, जिसके कारण काफ़ी पॉजिटिव हम स्टॉक में हो सकते हैं। तो गाइस काफ़ी पॉजिटिव स्टॉक में हमें मोमेंटम नज़र आ रहा है न्यूज़ के बाद भी और यह फिर भी। बट आपको अगर इसमें ख़रीदारी करनी है, अगर मान लीजिए आपको अभी ख़रीदना हो तो आपको थोड़ा वेट करना चाहिए। मेरे ओपिनियन के हिसाब से आपको वेट करना चाहिए। मैं वेट करने के लिए मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि स्टॉक अभी अपसाइड है, स्टॉक अभी अपसाइड हमें जाता हुआ दिख सकता है, बट इसमें हो सकती है प्रॉफिट बुकिंग। प्रॉफिट बुकिंग काफ़ी तगड़ी होंगी गाइस, मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि अगर कोई स्टॉक ऊपर की ओर ऐसा मोमेंटम बताता है, ऊपर की ओर अगर कोई स्टॉक जाता है तो उसमें एक पर्टिकुलर लेवल पे प्रॉफिट बुकिंग की जाती है। मान लीजिए ये स्टॉक ऊपर बढ़ रहा है तो यहाँ पर प्रॉफिट बुक किया जाएगा, प्रॉफिट यहाँ पर बुक कर लिया जाता है और बुक करने के बाद स्टॉक नीचे आता है, फिर रिटर्न करके ऊपर जाता है। और जो नीचे के लेवल पे स्टॉक आता है, अगर देखें तो मान लीजिए स्टॉक ऊपर जा रहा है, प्रॉफिट बुकिंग इस लेवल पे स्टॉक नीचे आया तो हमें एक पर्टिकुलर लेवल पे बाय करना चाहिए और उसके बाद हमें ख़रीदना चाहिए, इस लेवल पे हमें बाय करना चाहिए स्टॉक में। फिर लॉन्ग टर्म के लिए उसमें एक रैली से स्टॉक ऐसा बढ़ते जाता है। सो गाइस, अगर आपको ख़रीदारी करनी है तो लेवल्स का वेट कीजिए, अच्छे लेवल्स का वेट कीजिए, थोड़ी इंफॉर्मेशन गेन कीजिए, एनालिसिस आप चार्ट एनालिसिस कर सकते हो, मैं चार्ट एनालिसिस से भी वीडियो बना सकता हूँ। तो गाइस, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.